तो दोस्तों आज हम लोग देखने चल रहे हैं सब्सक्राइब करवा ले सकते हैं तो आपका जैसा के जान सकते हैं आपका यह सुरू हो गया है सब्सक्राइब के लिए registration तो हमारा इस बीटीव का नाम क्या है हर कोर्ड बटलर टेकनिकल उनस्टी है तो चलिए देखते हैं क्या है और कैसे होगा और कितना कटाप जाता है इसका सारी डीटेल हम सारी जानकारिया इसमें लेने वाले हैं तो चलिए बिनकिस्देरी के सुरू करते हैं तो चल लेकिन हमको क्या करना अपने बीटे के लिए बीटे कांसलिंग के लिए यह रहा आपका रेजिस्टेशन च्वाइस सब्मिशन बीटे कांसलिंग 2022 के लिए इसमें हम लोग क्लिक करेंगे तो आपको यह डायरेक्टी खोल देगा यह साइट ठीक आपका डायरेक्टी खोल ग पेज खुल जाएगा उसमें आप अपना चोईस फिलिंग करेंगे और उसके बाद अपना आगे प्रोसीट करेंगे और उसमें आपका आएगा दो चीज़ एक आएगा फ्रीज और एक आएगा फ्लोट ठीक यानिक अगर आप क्या करते हैं, select कर लें, seat नहीं select कर रहे हैं, तो आप को क्या कर देंगे, freeze कर देंगे, ठीक, या float कर देंगे, छोड़ देंगे, ठीक, फिर आगे हम चलिए, देखते हैं, इसका cut-up कितना गया है, पूरा, और पूरे ज्यानकारी, और कितना, इसमें क्या-क्या लगएगा आपका admission के लिए, और क्या-क्या चाहिए, ठीक, उसमें देखते हैं, तो, जैसे कि हम अपना information बोरचल खोल लिए हैं, तो यह आपका आगया guidelines कुछ admission के लिए, ठीक, admission से regarding, आप इसमें क्या है, जे मेंस का आल रेनियर rank पे, आपका admission होगा, और कुछ पहले, इसका, यह खु प्रिम कहां कहां होना चाहिए, जरूरी है, आपको उत्रपदेश के होने चाहिए, ठीक, उसके बाद कुछ जानकारे और आगे नीचे चलते हैं, पुरी जानकारे लेते हैं, उसमें आपको फ्यू वेबर सीख भी हुलती है, आप महां से पता करके, आप महां पे admission ले सकते ह हैं, ठीक, फिर आते हैं, आगे अपनी काम के चीज़ पर आते हैं, अपना काम के चीज़ है, जैसे के देख सकते हैं, सेडूल से आपका क्या है, जैसे के देख सकते हैं, आपका जो सेडूल कास्ट है, यूपी में, उसका 21% आपका seat reserve रहता है, और सेडूल ट्राइब के लि में आप डाल सकते हैं फिर आ गया यह जरूरील नहीं है फिर इसमें क्या है आगे अपने काम की चीज़ फिर साथ हां अब आ गई बात आपकी 24 फिलिंग के ऑनलाइन काउंसलिंग के प्रोसीजर की बात आ गई ठीक आपको इसी साइट पे आप अपना काउंसलिंग करवा सकते आपको हम इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको हम दे देंगे ठीक आप फर्स्ट राउंड क्या है रिजल्ट के सीट एलोकरशन है उसमें आपको क्या होगा सीट डिबाजिट करनी होगी 10,000 फिस आपको अनलाइन देपेश करनी होगी ठीक उसके बाद आप 10,000 आउनला आपको अप्लोडिंग दा इसकांड कापी आफ और अर्लाइन डाकुमेंट वेरिफिकेस यानि कि जब आप अपना इसकांड डाकुमेंट अफ्लोड कर देंगे तो आपको दो आपसन आएगा जब रेजिस्टेशन के बाद दो आपसन क्या-क्या आएंगे आपको फ्री जा है तो आप उसमें भी ले सकते हैं आपको जो डाकुमेंट जरू हुआ थे ओनलाइन डाकुमेंट वेरिफिकेसन भी होगा आप उसको प्रॉपरली प्रॉपर फॉर्वेट में आप अपना क्या करेंगे आप उसको अप्लोड करेंगे ठीक इफ दे कंडियर गेट सीट फर्स यानि कि जब आप 10,000 जमा किये रहेंगे तो उसमें क्या हो जाएगा एक लाग मैंतिस जार आपको पूरा देना होता है लेकिन आप अगर फीज माली सीट एक्सेप्ट कर लिए है तो आपको एक लाग मैंतिस जार पचीस जार फिर से देना पड़ेगा ठीक नान डेपोजि सम 5000 डिड़क्टेड उसमें 5000 आपको डिकर डिकर डिड़क्ट होके मिल जाएगा ठीक इस तरीके सा आपका कुछ प्रोसेस रहेगा आप इसको हम यह इनफॉर्मेशन ब्रोचर आपको प्रेडियफ के फॉर्म में आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा आप वहां से भी दे सीट को भरते हैं ठीक फिर उसके बाद आ गया यह आपका कुछ राओं-लाइन रेजिस्टेशन रेजिस्टेशन फी प्रचीश सो नॉन डिफेरेंडेडेबल हो गया ठीक फिर उसके बाद आगे आपने फिर काम के चीज़ पर आते हैं फिर आगे आपका एडिसनल राउन का फिर आपका यह जैसे कि यह देख सकते हैं कि हमारा यह 26 से ही स्टार्ट अब आपका आगया 23 सितंबर आपका लाश्ट डेट रहेगा फिर फिर राउन सीट कब अक्टूबर 4 को फिर फिर फीज डिपोजिट कब करनी हमको पांच तारीकों कर पांच से आठ के बीच में हमको फिर फिर उसके बाद यह तो आप अपना बैलेंस अकेडमिक फिर जम्म करिए या फिस कर फिर नव से 10 के बीच में आपको कर देना और वेकरश रिपोर्टिंग आपको दस तारीक को रिपोर्टिंग कर देनी है ठीट उसके बाद सेकर्ट राउड का कब स्टार्ट हो रहा ह तो इस तरीके से कुछ रहा आपका यह फीस इस्ट्रक्टर देख लिए नॉन गवर्मेंट कॉंपोनेंट यानि 75,000 आपको फीस पूरी जमा करनी होगी फिर इसी में सारा आपको आइडिशनल देते देते सब कुछ देते आपका जो चार्ज लगता है चार्ज लगने के बाद एक लाग 35,000 पूरा टोटल हमारा फीस बन रहा है ठीक यह हमारा एक लाग 35,000 पूरा फीस बन रहा है ठीक यह मानी कि हमारा सालवर का यह रहेगा फीस ठीक इस तरीके से आपको इसके तरीके से आपका रहेगा फीस इस्ट्रक्टर फिर आ जाते हैं इसके कुछ थाड राउ क्लोजिंग कितनी है एक लाग तक गई है ठीक फिर आका से भी लाग गया इसी तरीके से 36,000 पर स्टार्ट हुआ है यानि जिस तरीके से अच्छे ब्रांच में जाएंगा तो उसी तरीके से आपको फिर हो जाए कॉपिटर साइंस कितने पर 14,586 पर और क्लोजिं रांग कितनी है 2923 पॉज वोज जाये गाया इस प्लास्टिक घ्रीरें कितनी है प्लास्टिक सबसे पहले हम ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं कंप्यूटर साइन्स को यह हमारा 22,000 पर शुरू हुआ है सोताइस जार पर खताम ओड़े ओविसी में ठीक और फिर सी कटेगरी में क्या है हमारा 68,790 है और 13,001,301 है यह ठीक फिर आगया इसी तरीके साब का है पीडवलीएस कटेगरी में इसमें कोई अभी हमको कोई डाटा नहीं मिल पाया अगर आपको वीडियो आज समझ में आ रहा हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लिजेगा फिर आपका एडिशनल राउन आता है जनल में क्या है जैसे कोई सीटे बची हुई हो पूछ सकते हैं ठीक तो चलिए अगले वीडियो मिलते हैं फिर से तपके लिए धन्वाद और चैनल सब्सक्राइब कर लिजेगा और कोई भी परिशानी हो तो हमसे पूछ सकते हैं थैंक्यो